और जस्ट ये सामने है मंदिर माता वैष्णो देवी, और ये धर्मशाला है, और ये प्रतीक टॉय सेंटर के जस्ट बराबर से गली जा रही है। इस गली से हमें अब अंदर जाना है। तो दोस्तों हम जो है गली में एंटर हो चुके हैं। दोस्तों जैसे ही आप गली पार करके आते हो बाहर निकल के गली से, तो आपको ये लाइन मिलेगी, रेलवे लाइन मिलेगी आपको। और सामने जो आप गेट देख रहे हो, ठीक है, सामने जो गेट देख रहे हो आप, उस गेट में एंटर होके और आगे जाना है पंचमुखी हनुमान मंदिर। और ये टर्नल है, और ये सामने एक टर्नल यहाँ है, और ये जो लाइन है ये Haridwar रेलवे स्टेशन से आ रही है। लाइन जो है सीधा ऋषिकेश जा रही है। अब ऋषिकेश में जो है आपको पता ही होगा दो रेलवे स्टेशन है, एक ऋषिकेश है पुराने वाला और दूसरा है योगनगरी ऋषिकेश। और यहाँ से ज़्यादा दूरी पर नहीं है, सिर्फ आधा किलोमीटर दूरी पर है पंचमुखी हनुमान मंदिर। मगर रास्ता काफ़ी अच्छा है, आपको आधा किलोमीटर में ही आपको ऐसा लगेगा कि जैसे कि आप किसी बड़े फॉरेस्ट में आ चुके हो। तो आधा किलोमीटर से भी कम दूरी पड़ती है। तो ये पंचमुखी हनुमान मंदिर आ चुका है। यहाँ पर जो है गौ माता बंधी हुई है, और यहाँ पर जो है यहाँ के जो पंडित जी हैं उनके कपड़े वपड़े सूख रहे हैं।
जब हनुमान जी सूर्य भगवान जी को फल समझ के खाने की कोशिश करी थी तो उस टाइम पे इंद्र भगवान ने वज्र का प्रहार करा था और उस टाइम पे हनुमान जी मूर्छित होकर जिस स्थान पर गिरे थे तो वह स्थान ये है पंचमुखी हनुमान मंदिर। उस स्थान पर क्या है कि पंचमुखी हनुमान मंदिर बना हुआ है और ये आज से नहीं प्राचीन समय से कुछ साल पहले मनसा देवी के दर्शन करके भक्तजन जो है इसी रास्ते को लौट के आते थे। ये मेरे पीछे जो आप देख पा रहे हो पैड़ी, ये जो है ऐसे पर्वत से पीछे से सूरजकुंड को होते हुए और ये पंचमुखी हनुमान मंदिर दर्शन करके, मतलब मनसा देवी के दर्शन करके फिर सूरजकुंड होते हुए और फिर पंचमुखी हनुमान मंदिर के दर्शन करके अपनी यात्रा को जो है कंप्लीट करते थे। और दोस्तों ये वाला है जो रास्ता पहले जो है मनसा देवी से होते हुए सूरजकुंड को और पंचमुखी हनुमान मंदिर के भक्त जो है दर्शन करके तब अपनी यात्रा को जो है कंप्लीट और समाप्त करते थे। और ये है बजरंगबली जी का मंदिर और ये साथ में जो है ये है वह पीठ। और दोस्तों आप ये जो देख रहे हो सामने झरना, ये झरना जो है बरसात में स्टार्ट हो जाता है। पानी तो इसमें अब भी है मगर इसमें बहुत कम है, थोड़ा सा आपको दिखाता हूँ जूम करके। अभी पानी जो इसमें कम है और बरसात के मौसम में काफ़ी ज़्यादा जो है यहाँ जल आता है और झरना जो है काफ़ी स्टार्ट हो जाता है और बहाव भी तेज़ रहता है उस टाइम पे। और ये झरना जाके गंगा में जाके मिलता है। और ये सामने जो है पर्वत, ये मनसा देवी का ही पर्वत है। पहले भक्त मनसा देवी के दर्शन करके और सूरजकुंड को होते हुए और पंचमुखी हनुमान मंदिर जी के दर्शन करके तब जो है अपनी यात्रा को जो है समाप्त और कंप्लीट करते थे। और दोस्तों हमने जो है पंचमुखी हनुमान मंदिर के दर्शन कर लिए हैं, अब चलते हैं हर की पौड़ी को वापस और इस व्लॉग को करते हैं यहीं समाप्त। और आपसे मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। और आपको यह व्लॉग अच्छा लगा तो लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर करना और आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना।